Hello everyone, welcome back to my new vlog और देखिए friends, आप सभी का स्वागत फिर से मैं करती हूँ एक बार फिर से अपने गाउं में, अपने माईके में तो देखिए आज जो है मैं अपने माईके में पहुँच चुकी हूँ और अभी जो है यहाँ पे टाइम हो रहा है नौ वजने वाली है पॉने नौ तो गाउं में क्या होता है कि काफी जल्दी उठ जाते हैं मौनिंग में सभी लोग हम भी पांच बजे उठ चुके थे लेकिन यहाँ पे जो है फोन बिल्कुल मेरे चार्ज नहीं था तो मौनिंग का व्लोग जो है मैं नहीं बना पाई कल जरूद बनाऊंगी कि क्या कि हम लोग करते हैं यहाँ पे और यह है मेरे मायके का घर यह देखे तो अभी उपर भी है उपर के साइड तो फिर मैं बाद में दिखाऊंगी आप लोगों को तो बस हमने ब्रेकफरस्ट वगेरा कर दिया है और बच्चे थोड़ा सा रोड में घुमने के लिए गए हैं इदर गाउं देखने के लिए और बस मैं थोड़ा सा यहाँ पर घर में मैं हूँ और मेरी डीदी जो है साथ में जो आई थी तो हम दोनों यहाँ पर थोड़ा सा काम कर रहे हैं क्योंकि मैमी अकेली रहती है और अभी ममी चले गए है क्षेत में और फीट बस घर का अभी मैंने बर्तन धोड़े हैं देखें यहाँ पर एसी होता है तो मैंने बढ़तें वगएरा धूलते हैं और अंदर में अब लगाने वाली हूँ जाड़ू तो बस आप लोग देखें किस तरह से यहां का काम होता है तो बस यह देखिए यह है हमारा एक रूम और यहां पे देखें बच्चे सू रखे थे और अभी जो है रजाई वगरा फोड नहीं की है उन्होंने तो बस में सबसे पहले यहां पे रजाई को फोड कर दी थी और बस इसी तरह से हमारे बेड होते हैं गाउं में हर रूम में एक एक बेड सिंगल बेड होते हैं और यह देखें यह हमने रजाई बिचा रखी है इसमें क्योंकि यहां पे ठंडा काफी हो रहा था और बेड सिट बस बच्चोंने कराब करती थी तो इसको इस तरह से जो है बिचा देती हूं यहां पे तो बस देखें हम लोग अभी 2 साल बात गाउं आ रहे हैं तो काफी अच्छा लग रहा है गाउं में और गाउं का च्जू है माहुअल होता है खाना पीना पानी वगएरा सब काफी अच्छा होता है सिटी से और बिल्कुल भी यहां पर पल्यूशन नहीं होता है अच्छी अच्छी हवाईं चलती है फ्रेस हर्चीज होता है यहां पर तो बस यह है और टाइम तो हम नहीं करते थे पहले घर में इस तरह के काम जाड़ो बगयरा सफाई क्योंकि पापा तेव लहीं करते हैं तो यहां पर बेभो रॉनी ने देख है अपने कपड़े फिलाये थे रात को अपने अलग कपड़े पैंने चेंज करके तो इन्हों ने दिन के कपड़े यहां पर फैक रखते थे तो पानी थोड़ा सकी काम आता है यहा नहीं दोएंगे तो बस ये देखे मैंने ये वाला रूम जो है सई कर गया है लो गाइस कैसी हूं बर्तन साफ कर रहे हम लोग ममी के घर में तो देखे मैं लगा रही हूं जाड़ो और दीदी धोड़ी अब बर्तन तो ये देखे ये है चाय बनाने की केतली देखे जाओं की सर्जी हो रही थी कल गाओं में बारिस हुई तो सर्जी हो रही थी आज बड़ा अच्छा दूप है और हम लगे हैं काम पे कितन की सपाई कर रहे हैं बलतन बलतन और मेरी बहन के चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना फ्लीज फ्लीज तो चलिए फिर और अभी देखे यहां क्या बैड़ा दूब में मस्त यह देखे और यह देखे डॉगी यहां तो देखे आराम से मस्त सो रहा है और यह देखे बादल उपर कितना अच्छा व्यूद दिख रहा है देखे तो बस देखे वो वाला रूम साफ करने के बाद थोड़ा सा हम आए बाहर पे और अब दूसरा रूम कर रही हूँ यहां पे और अभी तो बहुत सारे रूम है तो बस देखे जाडू लगाते हैं इदर और काफी जो है गंदा सा हो रखा है तो बस तो बस देखे यहां पे लग चुका है मेरा जाडू और देखे किती सारी जो है रेत निकर रही है यहां पे अंदर से कुड़ा तो यहां पे कम है लेकिन रेत रेत बहुत जादा है क्योंकि जो फर्स से इसका देखे पूरा निकल रहा है और अंदर पे सारे rooms में लगाने के बाद देखें मैं आगे हूं बाहर पे तो गाउं में देखें इस तरह का होता है ये बाहर आंगन जो होता है और ये पत्थर लगाए रहते हैं गाउं के इसी तरह का होता है यहां पे और इनमें जो यह जाड़ू अच्छे से नहीं लग रहा था लेकिन फिर भी जितना लग पा रहा है बस लगा रही थी यहां पर और बच्चों ने बिस्किट वगरे की कूड़े जो है फैके वे थे और मौसम देखे कितना अच्छा हो रहा है व्यू इतना अच्छा आ रहा है बिल्कुल क्लियर मौसम तो बस देखे यहां पर और मेरी और दीतना अच्छा है जो है बात है शुरू हो चुकी थी यहां पर काम करते करते और बच्चे भी यहीं पर बैटे थे तो बस मैंने पूरा जो है यहां पर लगा ले था जाडू और बच्चे देखे अब गूम रहे हिदर उदर तो बस यह देखे इस तरह से यहां पर कुड़ा मैंने इस तरह से उठाया क्योंकि कुछ थानी उठाने का तो बस यह पेपर वगएरा थे यही मैंने इनसे उठाया तो बस देखें अभी टाइम हो रहा है साड़े बारा और लंच टाइम यहां पर होगें यहां पर जल्दी कर देते हैं लंच टाइम गाउं में क्योंगी और यहां पर देखें मैंने रखा है चामल बनाने के लिए और यह है डाल और ये है कड़ी तो बस देखें यहां पर और ये है किचन ममी का और यहीं पर हम लोग बनाते हैं और बैट भी देखें लगा रखा एक बैट में के लिए बच्चों के लिए तो उमीद करते हूँ आपको आज मेरा जो है गाव का ब्लोग अच्छा लगा हो अच्छा लगा तो मेरी जैनल को सब्सक्राइब करें दब्रीबल की नाम हुने और साथ में लाइक जरूट कर दें मेरे फेरें के नेक्ट के वीडियो में बैबाए